छत्तीसगढ़ के जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने cg ppht और PET का एग्ज़ाम दिया और फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग किया है, सेकंड राउंड के काउंसलिंग किए हैं, लेकिन उनमें उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, ना ही उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाया अभी तक, ना ही कोई प्राइवेट कॉलेज मिल पाया है। दोनों का वीडियो मैं अलग-अलग बना सकता था, लेकिन क्या है कि दोनों की जानकारी सेम है कि दोनों का सेम डेट को फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग हुआ, सेकंड राउंड का काउंसलिंग हुआ, तो दोनों का वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो जितने भी स्टूडेंट जिन्होंने cg ppht और PET का एग्ज़ाम दिया है वो दोनों ही इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, सभी जानकारी आपको मिलेगा थर्ड राउंड के काउंसलिंग का। और अगर आपका जैसे कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग नहीं हुआ तो आपका क्या होगा, आप फार्मेसी करना चाहते हैं, PET करना चाहते हैं, आप कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, या आपके पास क्या ऑप्शन बच जाएगा। तो कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। और सबसे पहले जिन्होंने comment किया उनके comment को मैं आपको बता रहा हूँ, उस बता रहा हूँ, उससे आप लोगों को आसानी से सभी चीज़ें समझ में आ जाएगा। तो ये भाई साहब पूछ रहे हैं कि सर थर्ड राउंड काउंसलिंग कब से होगा प्लीज़। आज 26 को एग्रीकल्चर का हो रहा है बट बी फार्मा और डी फार्मेसी का नहीं दिखा रहा है, क्या 27 को हो जाएगा? तो मैं आपको बता दूं कि भाई जो है एग्रीकल्चर का थर्ड राउंड का काउंसलिंग भले ही स्टार्ट हो गया हो, लेकिन बी फार्मेसी, डी फार्मेसी और PET का काउंसलिंग जो है स्टार्ट नहीं हुआ है। और अभी तक जो 11 बजे अपडेट आना था या 25 से 26 अक्टूबर के बीच में, वो अपडेट नहीं आया है। तो हो सकता है कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग अब नहीं होगा। वहीं बात करते हैं विशाल सिंह के, सर कब से होगा थर्ड राउंड, आज 26 है, नोटिफिकेशन भी नहीं आया। तो भाई थर्ड राउंड का काउंसलिंग अब नहीं होगा, इसलिए जो है नोटिफिकेशन भी नहीं आया। और कोमल पूछ रहे हैं कि सर थर्ड राउंड काउंसलिंग होगा या नहीं, प्लीज़ रिप्लाई सर, डेट बताइए कब होगा। तो डेट मैंने आपको जो इसमें बताया था कि 25 से 26 अक्टूबर के बीच में आपको पता चल जाएगा रिक्त सीटों के बारे में जानकारी। तो ऐसा लग रहा है कि सेकेंड राउंड के काउंसलिंग में ही सीट जो है पूरा फुल हो गया, इस वजह से थर्ड राउंड का काउंसलिंग नहीं हुआ। और आ, अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम पर मैंने अपना नंबर दिया, आप उस नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं और आप मुझसे बात कर सकते हैं। प्रीति भारद्वाज पूछ रहे हैं कि सर आज कौन से कॉलेज में कितना सीट बचा है उसका लिस्ट निकलवाने निकलवाना था और कैसे पता चलेगा। तो थर्ड राउंड का काउंसलिंग ही नहीं होगा तो लिस्ट कहाँ से देख पाएंगे। और सरिता दुबे पूछ रहे हैं कि सर सेकंड काउंसलिंग होगा या नहीं। इस पर मैं तो बता दे दिया हूँ कि थर्ड सेकंड राउंड का काउंसलिंग तो हो गया। हिमांशु नायक पूछ रहे हैं कि हेलो रिप्लाई दो सर। भाई रिप्लाई देता हूँ यार, हार्ट दे दिया मतलब आपके आपके comment को मैं देख लिया रहता हूँ। कब से होगा थर्ड राउंड का काउंसलिंग? तो थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है आज होना था लेकिन नहीं हुआ जो है 26 को। और ये भाई साहब पूछ रहे हैं ये गेश्वर तारम नाम है इसका, ये पूछ रहे हैं, आप इस comment को अच्छे से देखना। ये पूछ रहे हैं कि बिना PPHT के काउंसलिंग होता है कि नहीं सर, प्लीज़ comment. तो भाई बिना PPHT किए तो आप काउंसलिंग कैसे कर सकते हो यार। और पूछ रहे कि बिना PPHT के बी फार्म में एडमिशन होता है कि नहीं सर। तो अगर आपको बी फार्मा या डी फार्मा करना है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर आप मुझे सबसे पहले फॉलो कीजिए और वहाँ पर मेरा नंबर है, आप उस नंबर पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और जितने भी जितने भी लोगों ने cg ppht का एग्ज़ाम दिया और उनका सिलेक्शन जो है नहीं हुआ तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो और आपका एडमिशन जो है हो जाएगा। और ये पूछ रहे कि साहू जी सर फिर फर्स्ट सेम की क्लासेस कब से स्टार्ट लगेगी बी टेक CSE। तो भाई आपको कंग्रेचुलेसन, आपका सिलेक्शन जो है हो गया है इसके लिए। तो भाई ये नवंबर तक, जैसे कि दीपावली हो रहा है, लगभग 10 से 15 नवंबर मान के चलिए आपका फर्स्ट सेमेस्टर के आपका क्लास जो है स्टार्ट हो जाएगा। और ये अमन पूछ रहे हैं, बता रहे हैं मतलब सर आप मुझे बोले थे जी से नहीं मिलेगा, मुझे जी सी बिलासपुर मिल गया। तो भाई आपको कंग्रेचुलेसन अमन कि आपको जो है आपने सोचा था और आपको मिल गया, आपका लक साथ दिया तो आपको मिल गया, और जिनका साथ नहीं दिया वो लोग इस वर्ष रुक गए, तो आपको बहुत बहुत कंग्रेचुलेसन। ये भाई सब पूछ रहे हैं कि सर वापस शंकराचार्य ही मिल गए। तो भाई आपको शंकराचार्य वापस से मिल गए, ये बहुत बड़ी बात है। ऐसा नहीं कि अगर आपको कॉलेज ही नहीं मिलता तो आप क्या करते बताओ, तो आपका कॉलेज भी मिल गया। तो मैं जितने भी बच्चे और जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने cg ppht और PET का एग्ज़ाम दिया है, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि यदि आप सी जी, खास करके जो cg ppht का एग्ज़ाम दिए हैं वो अच्छे से ध्यान से सुने। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पर मेरा नंबर दिया, आप नंबर पर मुझसे कॉल पर बात कर सकते हैं। और आप बी फार्मा या डी फार्मा करना चाहते हैं, आपका एडमिशन हो जाएगा, आप उसके लिए निश्चिंत रहिए। आप उस नंबर पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि थर्ड राउंड का काउंसलिंग जो है 11 बजे सुबह का अपडेट पता चलना था, 5 बजे को पता चलना था, वो अपडेट अभी तक पता ही नहीं चला कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग होगा या नहीं होगा। तो अब लगता है कि थर्ड राउंड का काउंसलिंग नहीं होगा। तो अगर आप एक वर्ष बर्बाद या ख़राब नहीं करना चाहते तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको ईज़िली एडमिशन जो है मिल जाएगा। तो प्लीज़ मुझसे आप कांटेक्ट कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए, और वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों तक पहुंचाइए। और जिनको भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ वो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं और उन सभी का एडमिशन मैं करा दूंगा। और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। सो thank you. और जिनका सिलेक्शन हो गया उनको बहुत बहुत कंग्रेचुलेसन आपके नए सफ़र के लिए।